Hello guys, welcome back to Glitch Navigator. तो आज के इस वीडियो में हम java को जो लेटेस्ट वर्जन आया है 21 उसे इंस्टॉल करना सीखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे सर्च करना होगा ओरेकल java। मैं क्रोम ब्राउज़र यूज कर रहा हूँ, आप किसी भी ब्राउज़र को यूज कर सकते हैं। तो ये जो फर्स्ट लिंक oracle.com जो दिख रहा है इस पर क्लिक करना है और जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमें एक अलग तरह का इंटरफेस दिखेगा जो ओरेकल का साइट है। तो इस साइट पे राइट साइड में टॉप कॉर्नर में एक बटन दिया गया है download java। तो इस बटन के माध्यम से हम डाउनलोड करेंगे इस लेटेस्ट वर्जन को, java लेटेस्ट वर्जन को। तो हमें इस बटन पे क्लिक करना होगा और जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे अवेलेबल नाउ, मतलब java के दोनों वर्जन यहाँ पे अवेलेबल है। तो हमें java को जो लेटेस्ट वर्जन है 21 उसे इंस्टॉल करना है। तो ये जो मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ ये सिर्फ विंडोज़ के लिए इंस्टॉल कर रहा हूँ। यहाँ विंडोज़ पे हम क्लिक करेंगे। विंडोज़ पे क्लिक करने के बाद ये तीन तरह का लिंक हमें प्रोवाइड कर रहा है, जिसमें फर्स्ट है जो कंप्रेस्ड है और दूसरा इंस्टॉलर है और तीसरा एमएसआई इंस्टॉलर है। तो हमें ये इंस्टॉलर को डाउनलोड करना है जो कि एक सौ साठ पॉइंट बारह one sixty point twelve M B का है। इसे हम डाउनलोड करेंगे। ज़्यादा टाइम नहीं लेगा क्योंकि ये एक सौ साठ एम बी का ही है। करेंगे शो इन फोल्डर वाले ऑप्शन पे और इसे डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर लेंगे। तो यहाँ पे ये हमारा स्टेटस शो कर रहा है अपडेटिंग का कि कितना इंस्टॉल हुआ और कितना बाकी है। तो ये हमारा इंस्टॉलेशन प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो चुका है। वाले ऑप्शन पे क्लोज कर देंगे और अब हम इन्वायरमेंट वेरिएबल सेट करेंगे JDK21 को। तो उसके लिए हमें सी ड्राइव के अंदर एक प्रोग्राम फाइल नाम का फोल्डर होगा, उसे ओपन करने करेंगे और इस फोल्डर के अंदर एक java नाम का फोल्डर होगा। इस java फोल्डर के अंदर JDK21 जो है इस फोल्डर को ओपन करेंगे। बिन फोल्डर के अंदर जाकर हमें इसका जो पाथ है इसे कॉपी कर लेंगे यहाँ से, और इसे कॉपी करने के बाद हम सिंपली सर्च करेंगे इन्वायरमेंट वेरिएबल।
और इस इन्वायरमेंट वेरिएबल में हम यहाँ जो ऑप्शन दिख रहा है इन्वायरमेंट वेरिएबल, इस पर क्लिक करेंगे और सिस्टम वेरिएबल के अंदर यहाँ पे दो ऑप्शन होगा, एक एक यूजर वेरिएबल फॉर जो मेरा नाम है एडमिन का वो नाम होगा, एक होगा सिस्टम वेरिएबल। तो सिस्टम वेरिएबल के अंदर एक पाथ नाम का ऑप्शन शो कर रहा होगा, ये पाथ नाम पे डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से एक न्यू वेरिएबल बना लेंगे और जो हमने लिंक को कॉपी किया था यहाँ पे सिंपली पेस्ट कर देंगे और ओके करके इसे सेव कर देंगे। तो हमारा इन्वायरमेंट वेरिएबल जो है JDK21 वो सेट हो चुका है। तो अब हम चेक कर लेते हैं कि वर्जन सक्सेसफुली इंस्टॉल्ड हुआ कि नहीं और जो हमारा वेरिएबल है वो सेट हुआ कि नहीं। यहाँ पे हम लिखेंगे java हाइफन हाइफन वर्जन, तो इससे क्या होगा कि java का जो लेटेस्ट वर्जन है वो शो होगा यहाँ पे। तो java 21 23 ये जो है ये अभी हमने इंस्टॉल किया है, तो हमारा इन्वायरमेंट वेरिएबल भी सक्सेसफुली सेट हुआ है। अब हम क्या करेंगे कि एक simple java प्रोग्राम बनाकर चेक करेंगे। नाम होगा ग्लिच, जो कि चैनल का नाम है, और इसके अंदर एक टेक्स्ट फाइल लेंगे और इस टेक्स्ट वाले फाइल के अंदर हम लिखेंगे अपने java क्लास का नाम डॉट java, और ये जो पॉपअप ऑप्शन आ रहा है रीनेम का, are you sure you want to save it, तो इस पर हम क्लिक करेंगे यस। तो यहाँ पे एक कर्सर जैसा दिख रहा है, तो ये एक हमारा आईडी इंस्टॉल किया हुआ है जो कि कर्सर नाम से है। तो इसे हम ओपन कर लेंगे नोट नोटपैड में, ओपन विथ नोटपैड, और यहाँ पे हम एक सिंपल सा java का प्रोग्राम लिखेंगे। क्लास, और क्लास का नाम होगा जो हमारा फाइल का नाम है फाइल डॉट java, वही हमारा क्लास का नाम रहेगा C. So first is our class name. उसके बाद यहाँ पे हम अपना मेन मेथड को लिखेंगे public static void main string argument, और जो हमें प्रिंट करना है वो यहाँ पे हम लिखेंगे system dot out dot print L N, और सिंपली हम अपना चैनल का नाम लिखकर प्रिंट करके देखेंगे।
Glitch Navigator. तो ये हमारा java का एक सिंपल सा प्रोग्राम है जो कि हमने कम्प्लीटली लिख लिया और इसे सेव करके इसे हम यहाँ से सेव कर देते हैं। तो ये सेव हो चुका है। उसके बाद ये जो यहाँ पे पाथ दिख रहा है इस फोल्डर का, यहाँ पे हम सिंपली CMD सर्च करेंगे। CMD लिखने के बाद ये कमांड प्रॉम्प्ट में ओपन होगा। यहाँ से हम क्या करेंगे कि जब भी किसी भी java का प्रोग्राम को हम रन करते हैं तो रन करने से पहले हमें उसे कंपाइल करना पड़ता है। उससे पता चलता है कि क्या एरर है हमारे प्रोग्राम में, हमारे कोड में क्या एरर है। तो चलिए सबसे पहले इसे कंपाइल करते हैं। कंपाइल करने के लिए लिखना पड़ेगा Java C, C for compile and Java file name which is class name dot Java. कुछ भी एरर होगा तो यहाँ पे शो हो जाएगा, अगर नहीं शो हुआ तो मतलब इस कोड में एरर नहीं है। अब हम सिंपली रन करेंगे इस कोड को, जिसका कोड होगा java और फाइल का नेम फर्स्ट। तो हमारा ये आउटपुट दिख रहा है Glitch Navigator, जिससे कि हमारा कोड सक्सेसफुली रन हो चुका है java का। तो यही था आज के लिए video. So stay connected, thank you.